अस्सलाम वालेकुम, this is Doctor Afsheen and welcome to the channel Afsheen's physioDose. Today lecture is about modified Ashworth scale. Modified Ashworth scale जो होता है वो Spacticity को चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। अ, क्योंकि मैं इस यहाँ पे सीपी के लेक्चर की सीरीज़ मैंने स्टार्ट की हुई है, तो मैं यहाँ पे सीपी के अकॉर्डिंग बताऊंगी। अदरवाइज़ आपके पास कोई भी पेशेंट आता है जिसमें Spacticity हो सकती है, कोई भी डिजीज़ ऐसी है जैसे कि स्ट्रोक या सीवीए का पेशेंट है, तो वो स्पास्टिक कंडीशन के साथ आ सकते हैं, तो उनमें भी हम चेक कर सकते हैं modified Ashworth scale को। सो यहाँ पे देखते हैं grade 0, ठीक है, इसमें ग्रेड हैं, 6 ग्रेड दिए हुए हैं, अ, 0 से, अ, 4 तक, ठीक है। तो इसमें 0 में कोई इंक्रीज़ नहीं होता Muscle Tone में, बिल्कुल नॉर्मल मूवमेंट होगी। जब आप, अ, पैसिवली कोई मूवमेंट कराओगे ना, flexion या extension किसी भी जॉइंट पे, तो वो नॉर्मल होगी। सो, अगर Grade 1 की बात करें, Grade 1 में स्लाइट इंक्रीज़ होता है Muscle Tone में, यानी कि थोड़ी सी Muscle Tone ज़्यादा होगी। ऐसे कि आप अगर मूवमेंट कराओगे ना तो मूवमेंट के बिल्कुल एंड पे जाके आपको रेजिस्टेंस मिलेगी, वो भी बिल्कुल थोड़ी सी एक जैसे एक कैच आया है और वो रिलीज़ हो गया है, इस तरह से बिल्कुल एंड पे। अब प्लस वन है ना, प्लस वन थोड़ा सा वन Grade 1 से ज़्यादा कर लो, ठीक है, स्लाइट इंक्रीज़ है इसमें भी। सो लेस देन हाफ वे में रेजिस्टेंस यहाँ पे फील होगी ग्रेड प्लस वन में, यानी कि एंड पे जाके, अ, हाफ से बहुत कम वे में रेजिस्टेंस फील होगी थोड़ी सी एंड पे जाके, कैच और रिलीज़ वाला सीन है। अब 2 जो है ना, 2 में मार्क इंक्रीज़ है रेजिस्टेंस में, यानी कि बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है कि मूवमेंट पॉसिबल ही ना हो, अ, काफ़ी मतलब एक है मार्क्ड इंक्रीज़ है। और जो Grade 3 है ना, Grade 3 में considerable इंक्रीज़ है, यानी कि Grade 2 जो है वो थोड़ा सा कम और Grade 3 उससे ज़्यादा मार्क इंक्रीज, considerable इंक्रीज़ है, यानी कि थ्रू आउट मूवमेंट, अ, रेजिस्टेंस आएगी और जो passive movement है ना वो मुश्किल हो जाएगी, परफॉर्म कराना भी डिफ़िकल्ट होगा। आप Grade 4 की बात करें तो इसमें तो बिल्कुल मूवमेंट कराना पॉसिबल ही नहीं होगा, वो पार्ट रिजिड हो जाएगा, जिस पे आप मूवमेंट करा रहे हो ना तो वो रिजिड हो जाएगा। तो ये सारे ग्रेड थे modified Ashworth scale के। सो, इसके अलावा, अ, पहले जो यूज़ होता था उसको सिर्फ Ashworth scale कहते थे। Ashworth scale में ये जो प्लस वन वाला पॉइंट है ना, ये उसमें नहीं था Ashworth scale में, उसमें बाकी सारे थे, अ, लाइक, अ, ये सारे थे और उसके प्लस वन वाला ग्रेड नहीं था, अ, स्केल नहीं था, तो उसको Ashworth scale बोलते थे। अब इसको मॉडिफाई कर दिया प्लस वन ऐड करके Ashworth scale. चलें आए मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं इसे। सो, यहाँ पे अगर देखें, मैं आपको दिखा रही हूँ एल्बो पे flexion की, तो 0 पे बिल्कुल नॉर्मल है, ठीक है। उसके बाद अगर Grade 1 की बात करें तो Grade 1 पे एंड पे आके थोड़ा सा कैच आता है, फिर रिलीज़ हो जाता है। और grade plus one, plus one में, अ, लेस देन हाफ वे में रेजिस्टेंस आती है थोड़ी सी, और कैच और फिर रिलीज़ हो जाता है वो भी। अ, इस तरह से Spacticity आती है। उसके बाद Grade 2 में मार्क इंक्रीज़ है रेजिस्टेंस में कि बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस आ रही है, यानी कि, अ, मोर देन हाफ वे में रेजिस्टेंस आती है। अ, उसके बाद Grade 2 के बाद Grade 3 आता है जिसमें considerable इंक्रीज इन रेजिस्टेंस है, Muscle Tone बहुत ज़्यादा होगी तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है passive movement. ये देखिए मुझे बिल्कुल कराने ही नहीं दे रहा, तो इस तरह से बहुत मुश्किल लेकिन हो जाती है मूवमेंट।
डिफ़िकल्ट होती है लेकिन हो जाती है। और ग्रेड फोर ऐसा है, ग्रेड फोर में बिल्कुल होना ही पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल होती नहीं है, यानी कि पार्ट मूव ही नहीं कर पाता। सो ये थे हमारे पास modified Ashworth scale के ग्रेड जो कि मैंने आपको बताए कि किस तरह से हम Spacticity को चेक कर सकते हैं सीपी के चाइल्ड में, ठीक है। अब सीपी के बच्चे की में Spacticity को ट्रीट किस तरह से करना है, तो वो पोजीशन के थ्रू या स्ट्रेचिंग के थ्रू या जैसे भी करनी है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह देखेंगे। तो उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, और मेरी वीडियोस को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।